ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ। ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਸੰਗਤ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਕਾ ਹੈਲਥ ਸ਼ੋਅ ਅੱਜ ਆਇਆ ਆ ਤੇ ਅੱਜ ਦਾ ਸ਼ੋਅ ਸਾਡਾ ਹੈਗਾ ਗਲੋਕੋਮਾ ਬਾਰੇ, ਕਾਲਾ ਮੋਤੀਆ ਵੀ ਕਈ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਆਏ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਤਰਨ ਸ਼ਰਮਾ, जो कंसल्टेंट आई सर्जन है, जिन्होंने विद्या प्राप्त की इंडिया में भी top eye centre RP centre AIIMS से, जो सबसे one of the best eye institutes India में है, वहाँ से भी आँखों की ट्रेनिंग की और यहाँ आके बर्मिंघम में भी ट्रेनिंग की, ऑक्सफोर्ड में भी ट्रेनिंग की और लंदन की ट्रेनिंग भी करके ये कंसल्टेंट है वुस्टरशायर में, वहाँ कंसल्टेंट ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट लीड भी है। और इन्होंने ग्लोकोमा ਬਾਰੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਵਾਰਡ ਮਿਲੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗਲੋਕੋਮਾ ਦੀ ਜਾਂਚ ਬਾਰੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਨੂੰ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਲਿਆਉਣ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਹਿੰਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਗਲੋਕੋਮਾ ਕੀ ਆ। ਸੋ ਤਰਨ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ, ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ,
धन्यवाद, थैंक यू।
ਹਨਾ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੀ ਦੱਸ ਸਕੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸਪੈਸ਼ਲਿਜ਼ਮ ਬਾਰੇ, ਪਰ ਯੂ ਨੋ ਤੁਸੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਆਪਥਲਮੋਲੋਜਿਸਟ ਹੋ, ਲੀਡ ਵੀ ਹੋ।
बहुत है।
ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਪਹਿਲੋਂ ਇਹ, ये ग्लोकोमा जो है, ये काला मोतिया इसको क्यों कहते हैं, ये क्या है?
तो अगर हम देखें कि जो नज़र जाती है उम्र के साथ धीरे धीरे, अधिकतर बारी कैटरेक्ट या सफ़ेद मोतिया के कारण जाती है। तो सफ़ेद मोतिया इसलिए सफ़ेद मोतिया कहलाया जाता है कि जब टॉर्च लाइट मारते थे तो उसमें सफ़ेद रिफ्लेक्शन आता था प्यूपल में से। अब कुछ ऐसे मरीज़ जिनको काला मोतिया होता था, उसको काला मोतिया इसलिए कहते हैं कि जब उनमें टॉर्च लाइट मारते हैं, मरीज़ को नज़र नहीं आ रहा तो उन्होंने सोचा मोतिया ही होगा, लेकिन टॉर्च मारी तो सफ़ेद दिखा नहीं, तो उन्होंने कहा अरे दिख नहीं रहा तो इसलिए मोतिया है लेकिन काला मोतिया है, इसलिए काला मोतिया पड़ा।
अच्छा, काला मोतिया।
काला मोतिया के अंदर सिर्फ बहुत ही अंत स्टेज पे काफ़ी ज़्यादा नज़र जाती है, शुरुआत में धीरे धीरे जाती है तो धीरे धीरे पता नहीं लगता कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। तो जब मरीज़ को तकलीफ़ होती है, जब वो जाता है कि नज़र नहीं आ रहा, वो देखते हैं अरे लाइट मारी सफ़ेद तो दिखना नहीं, तो कालिया काला मोतिया है। ये काला मोतिया को इसलिए नाम काला मोतिया पड़ा। लेकिन काला मोतिया जो बीमारी है वो बड़ी ही एक तरीके से ख़तरनाक बीमारी है। ये ऐसी चीज़ है जिसके अंदर चूंकि आपको पता नहीं कि आपका नुकसान होए, हो रहा है, होए जा रहा है, होए जा रहा है, आपको पता नहीं, सिर्फ अंत समय में बिल्कुल एंड स्टेज में आके आपको पता लगता है अरे ये तो नज़र काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई। और उसका कारण जो ख़ास तौर पे है वो प्रेशर होता है आँख के अंदर।
तो आप समझें कि प्रेशर जो है हर चीज़ के अंदर इम्पॉर्टेंट है और हर चीज़ ऑप्टिमम जो कि ठीक प्रेशर हो उसी पे काम करती है। अब अगर आप कार के टायर की लें या ट्रैक्टर के टायर की बात करें, अगर उसमें हवा कम होगी तो तो भी नहीं चलेगा और हवा बहुत ज़्यादा हो जाएगी तो फटने लगता है। तो समझ लें जैसे रस्सी के अंदर एक रस्सी एक रस्सी नहीं होती, रस्सी के अंदर काफ़ी सारी छोटी छोटी रस्सियाँ होती हैं, तो उनसे मिलके गुत बनी होती है।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा।
और ऐसे ही हमारी नर्व है आँख के अंदर जो आँख को ब्रेन से दिमाग से कनेक्ट करती है, वो जो उसकी रस्सी है उसके धागे धीरे धीरे प्रेशर बढ़ने से टूटते जाते हैं। जैसे समझें कि प्रेशर पड़ रहा है तो वो टूट रहा है, वो एक स्टेज के बाद वो आपके विजुअल फील्ड या जो आप देख रहे हैं उसके अंदर से जो आपका सिर्फ सामने वाला देखने या नहीं, जो साइड में जो दिख रहा है वो धीरे धीरे कम होता जाता है और इस वजह से हम लोगों को इसका प्रेशर ठीक करना पड़ता है।
अच्छा।
तो ये जो है काला मोतिया आँख की बीमारी जिसमें बिना कुछ पता लगे नज़र जा रही है, आँख का प्रेशर धीरे धीरे बढ़ रहा है और हमारी आँख को खा रहा है, इसीलिए इसको साइलेंट थीफ जो आप बोल रहे थे पंजाबी में क्या कह रहे थे?
हाँ। वो चोर है ना, चोर होते हैं कई सर, कई तरह के चोर होंगे आ।
हाँ,
ये हैगा है चोर जो रोग है ना, ये चोरी करता है आपकी दिसनी की। सो जैसे डॉक्टर तरुण शर्मा ने कहा है कि वो जो प्रेशर जब आँख का बढ़ जाता है, वो जो आपकी नब्ज़ है जो यहाँ से जाती है ब्रेन तक आँख से, उसको प्रेशर पड़ने से वो जो था उसके जो सेंस करके उसके रास्ते हैं वो टूट जाते हैं। सो, आपने बहुत अच्छी तरह दस दिया हमको भी, जो यहाँ के जम्मे पले हैं काले मोती का पता नहीं पहले था, सो बहुत ही बड़ा थैंक यू। थोड़ा ਜਿਹਾ ਇਹ ਦੱਸੋ कि क्यों नहीं, क्यों लेट क्यों आते हैं Glaucoma? जो बैठे हैं हमारे दर्शक, उनको पता कैसे लगेगा उनको Glaucoma है या नहीं है, है ना? सो
तो स, इसमें लेट इसलिए होते हैं कि एक या हिंदुस्तान के मरीज़ ही नहीं, हर जगह के मरीज़ों की यही तकलीफ़ है कि जब तक तकलीफ़ उन्हें जोर तरफ से तकलीफ़ ज़्यादा ना बढ़े तब तक वो इलाज नहीं कराने जाते। अच्छा, इसके अंदर जब कोई उनको पता ही नहीं लग रहा कि क्या हो रहा है, उनको ये पता ही नहीं कि आंख का प्रेशर बढ़ा हुआ है और धीरे धीरे आंख जा रही है, वो काहे को जाएंगे? हम आप कहें कि यार मैं तो ठीक ठाक हूँ, अब कितने सारे लोगों ने कोविड के दौरान कहा कि हम वैक्सीन क्यों लगवाएं, हम तो ठीक ठाक हैं। ऐसे ही उसके अंदर उनको कोई पता ही नहीं, सिम्टम ही नहीं है। इसको प्रिवेंट करने के लिए, इसको जल्दी पकड़ने के लिए सब बहुत ज़रूरी है, जो कि हमारे हिंदुस्तान में और प्रोबेबली पाकिस्तान के अंदर भी और पूरी कल्चर के अंदर ही डॉक्टर के पास तभी जाना है जब मुसीबत आ जाए, उससे पहले नहीं जाना।
हाँ।
लेकिन आँख की, की मेरे को लगता है कि इतना बहुत ज़रूरी है कि आप 40 साल की उम्र के बाद तो ज़रूरी ज़रूरी, बल्कि आजकल तो मैं कहूँगा कि हर एक किसी को साल में एक बार अपने ऑप्टोमेट्रिस्ट से आँख चेक करानी चाहिए।
हाँ जी।
अच्छा, लोगों को लगता है मुझे तो ठीक दिख रहा है, मैं क्यों जाऊँ, ऑप्टोमेट्रिस्ट मेरे को फालतू में ग्लास बना देगा।
हाँ जी।
अच्छा, ये तकलीफ भी है इंडिया के अंदर और पाकिस्तान में, पता नहीं यूके में तो ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वहाँ पर हर एक किसी को लगता है कि हर एक कोई मेरी जेब काटने को तैयार है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
मैं ऑप्टिशियन के पास जाऊंगा, वो पाँच सौ रुपये का बिल पकड़ा देगा या नए ग्लास बना देगा तीन हज़ार के या पाँच हज़ार, आजकल तो दस दस हज़ार के, पचास पचास हज़ार के बना रहे हैं।
हाँ जी।
तो इस वजह से कॉन्फिडेंस नहीं है।
हाँ।
लेकिन फिर भी कॉन्फिडेंस आपको कोई ज़बरदस्ती आपकी जेब से तो पैसे निकाल नहीं लेगा। अगर आप एक अच्छे ऑप्टोमेट्रिस्ट को ढूंढें जो इसको आप रिलाई कर सकते हैं और आप उसके पास रेगुलरली जाके आप चेक कराते रहें, ख़ास तौर पे अगर आपको जो है बचपन से नज़र कमज़ोर रही है, अगर आपको डायबिटीज़ है, अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर है, अगर आपके घर में किसी को डायबिटीज़ है, अगर आप स्टेरॉइड्स पर हैं, अगर आप किसी और बीमारी का इलाज करा रहे हैं, अगर आप आँख साल में एक बार अपनी आँख का चेक कराते रहेंगे तो ये चीज़ जल्दी पकड़ में आ जाएगी।
ਜੀ।
अगर ये जल्दी पकड़ में आई और हमने इसे कंट्रोल कर लिया तब तो आप बचे रहेंगे, और अगर कंट्रोल बहुत लेट हुआ, जब आपको दिखाई नहीं दे रहा, तब आप डॉक्टर से ये मत कहिएगा कि डॉक्टर साहब मेरे लिए कुछ कर दो, वो करेंगे तो, लेकिन इम्प्रूवमेंट कभी नहीं कर पाएंगे।
ਸਭ
हमेशा जो ग्लाकोमा के डॉक्टर हैं उनकी सबसे बड़ी तकलीफ़ ये है, ऐसी बीमारी है जिसमें मरीज़ को लगता ही नहीं कि कोई बीमारी है शुरुआत में, और जब तक बीमारी इतनी बढ़ जाती है तब तक डॉक्टर सिर्फ रोकथाम के जितना बचा हुआ है विजन है उसको बचाने की कोशिश करते हैं। तो इसको प्रिवेंट करने के लिए ख़ास तौर पे सालाना आप अपनी जांच कराते रहें। अगर आपके वो मतलब सालाना जांच तो हर एक किसी को करानी चाहिए, सालाना जांच अपनी हेल्थ की भी कराना चाहिए, लेकिन कराते नहीं हैं।
ਗੱਡੀ ਦੀ ਆਪਾਂ ਕਰਾ ਲੈਂਦੇ ਆ ਨਾ, ਐਮਓਟੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਗੱਡੀ ਦੀ, ਆਪਾਂ ਕਰਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕਾਰਡ ਦੀ ਨਹੀਂ ਐਮਓਟੀ ਕਰਾਈ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋ ਜਾ। ਜੀਪੀ ਕੋਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੀ ਜਨਰਲ ਹੈਲਥ ਵਾਸਤੇ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉੱਥੇ ਆਪਟੋਮੈਟ੍ਰਿਸਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਆਪਟੀਸ਼ੀਅਨ ਦੇ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਵਗੈਰਾ ਵਗੈਰਾ, ਹਾਈ ਸਟਰੀਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਕਰਦੇ ਆ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਜੋ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਪਹਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ। ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਯੂਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ तो इस बहुत सिस्टम अच्छी है, अच्छी ऐसी है कि जे किसी के पास ग्लोकोमा, जिसके माँ बाप को ग्लोकोमा था, ਜਬ ਉਹ 40 ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਆ, 40 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਆਪਦੇ ਟੈਸਟ ਕਰਾਉਣ ਲੱਗਣੇ ਆ। ਤੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਲੈ ਲਈਏ, ਤਰਨ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ, ਯੂਰਪ ਵਿੱਚ ਮੇਨਲੀ ਉੱਥੇ ਪੇਡ ਸਿਸਟਮਸ ਆ। ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਦੀ ਸਿਸਟਮ ਆ, हमारे जैसी जो एनएचएस है वो उनके पास नहीं है। सो वहाँ बचे कैसे, कैसे वो उनको पता लगेगा किसी के वेबसाइट के साथ कि वो इसमें माहिर हैं, Glaucoma के स्पेशलिस्ट हैं, कैसे?
देखिए, वेबसाइट वगैरह के ऊपर तो कोई भी इंसान बहुत अच्छी वेबसाइट बना सकता है, कुछ भी कर सकता है। वो तो आपका जो सबसे इंडिया के अंदर जो चलता है वो वर्ड टू माउथ जो है ना, आपको किसी ने बताया कि वो अच्छा डॉक्टर है और वो फालतू में पैसे नहीं खींचता, फालतू में किसी को चूना नहीं लगाता, तो उसी के पास जाना बेहतर रहता है। और ऑप्टोमेट्रिस्ट भी ऐसे जान के हैं कि अगर आपको एक बार धोखा देंगे तो फिर आपके पास अगली बार मर-, दूसरे लोग नहीं आएंगे, तो उन लोगों के पास आप जाके चेक करा सकते हो। लेकिन एक दूसरी खास तौर पे बात ये भी हमारे को बतानी होगी कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान में जो काला मोतिया होता है वो एक दूसरी तरह का ज़्यादा कॉमन है। जो इंग्लैंड में, कनाडा में और अमेरिका में काला मोतिया होता है उसको कहते हैं हम ओपन एंगल Glaucoma। लेकिन इंडिया वगैरह जगहों पर काला मोतिया एक दूसरी तरह का भी ज़्यादा कॉमन होता है जिसको कहते हैं हम एंगल क्लोजर Glaucoma, जिसके अंदर आपका जो रास्ता है वो बंद होने के खतरा रहता है और अचानक बंद हो जाए तो उसमें प्रेशर बहुत बढ़ जाता है। उसके अंदर तो फ़ौरन पता लगता है, क्योंकि उसमें आँख का नज़र कम होती है, दर्द होता है, इतना दर्द होता है कि उल्टियाँ भी आती हैं, तो आदमी फिर डॉक्टर के पास जाता ही है। वो भी प्रिडिक्ट करा जा सकता है, पकड़ा जा सकता है अगर आप रेगुलरली अपने ऑप्टो-, ऑप्टिशियन के पास, ऑप्टोमेट्रिस्ट के पास जाके चेक कराते रहते हैं। साल में एक बार चेक करा लें और कितना लगेगा, 15-20 मिनट लगते हैं, और इंडिया के अंदर तो ज़्यादा पैसे नहीं।
हाँ, पर थोड़ी सी ये भी बात जानी थी हमने कि जब Glaucoma का स्क्रीनिंग करना है, चश्मे की स्क्रीनिंग और होती है, मोतिये की स्क्रीनिंग और होती है, Glaucoma में कौन से टेस्ट है जो कराने चाहिए जिसके साथ पता लगेगा कि इसके पास Glaucoma है या नहीं है?
तो देखिए, जिसकी कोई फैमिली हिस्ट्री नहीं है, कुछ पता ही नहीं है, जब वो ऑप्टोमेट्रिस्ट के पास जा रहा है तो ऑप्टोमेट्रिस्ट जब उसकी चेक कर रहा है तो उसकी आंख को भी पीछे देखना चाहिए और एक प्रेशर चेक करना चाहिए। तो अगर हर एक किसी का तो फ़ौरन प्रेशर चेक नहीं करते, यहाँ पर भी शुरुआत में सिर्फ प्रेशर उनके लिए फ्री है जिनके घर में फैमिली हिस्ट्री ऑफ Glaucoma है। आजकल यहाँ पर यूके में हर एक किसी का करने लगे हैं प्रोफिलैक्टिकली, और इंडिया में भी काफ़ी सारे अच्छे सेंटर यहाँ पे करने लगे हैं। लेकिन सबसे पहले नज़र तो हर एक कोई चेक करता ही है, प्रेशर आँख का चेक हो और उसके साथ साथ पीछे आँख के जो नर्व है उसका मुंह कैसा दिख रहा है, उसके मुंह में छेद जो है वो बढ़ता जा रहा है क्या, वो बढ़ता जा रहा है, इसका मतलब है कि हो सक प्रेशर के कारण आपका डैमेज बढ़ता जा रहा है। उसके अगर वो ऐसा लगता है तो दो तरह के टेस्ट पॉसिबल हैं। एक तो स्कैन कहते हैं आजकल ओसीटी स्कैन या दूसरे वाले, इंडिया के अंदर अगर दूसरों के पास दूसरे वाले स्कैन हैं जो कि पुराने स्कैन हो गए हैं अब, वो जिसके अंदर ऑप्टिक नर्व की फ़ोटो लेते हैं और एनालिसिस करते हैं, एक तो वो, और दूसरा important visual field test.
फोटो लेते
Visual field test तो यहाँ मैंने ये देखा है, मेरे पास इंडिया से भी लोग कंसल्टेशन पूछने आते हैं कई बार, आ, रिश्तेदारी में, वो विजुअल फील्ड कराने को तैयार नहीं होते कि अरे ऑप्टिशियन फालतू में इतने पैसे ले रहा है। अच्छे खासे पढ़े लिखे चीफ इंजीनियर टाइप के लोग, मैं बता रहा हूँ जो मेरे रिश्तेदारों में लगते हैं, वो कहते हैं कि वो फालतू में पैसे ले रहा है, मैं काहे को टेस्ट कराऊँ। फिर मैं कहता हूँ नहीं, आप टेस्ट कराते रहो और आप हर छः महीने पे कराते रहो जिनको डायग्नोज हो गया है ग्लाकोमा।
ਜੀ
तो ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि मेरे को इसमें दलाई लामा की एक बड़ी वो याद आती है। वो दलाई लामा से पूछा कि आपको कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा सरप्राइज़ करती है, आश्चर्यचकित करती है? तो उसने कहा कि मेरे को इंसान सबसे ज़्यादा आश्चर्यचकित करता है, क्योंकि वो ज़िंदगी भर ऐसे कमाता है जैसे उसे कभी मरेगा ही नहीं। जब वो कमा रहा होता है तो कमाते कमाते वो कभी जीता ही नहीं, फिर उसे बीमारियां लगती हैं, फिर वो उसके इलाज करने के लिए जो कमाया हुआ पैसा उसे खर्चता है। तो जब वो जिंदा होता है वो कभी जीता नहीं, और जब मर मतलब फिर मर, मरने का टाइम आ जाता है और बड़ा उसको दुख होता है। हम लोगों को अपना रवैया बदलना होगा। हमें अपना रवैये में अपनी हेल्थ की कीमत सबसे ज़्यादा लेनी होगी कि हाँ हमारे लिए हमारी हेल्थ इम्पॉर्टेंट है। ये नहीं कि सब सब बच्चे के ट्यूशन पे भी लगा दो, बच्चे के इस पे भी लगा दो, मेरा चेक नहीं मैं छोड़ दूं, ऐसा बहुत होता है।
ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣਾ ਵੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਨਾ, ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਵੱਡਾ ਰੋਗ ਲੱਗਾ ਮਰਨਾ ਮਨੋਂ ਵਿਸਾਰਿਆ। ਸੋ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ, ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਆਪ ਨੂੰ ਭੁੱਖ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਖਾਣੇ ਦੀ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਆ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਜਾਂ ਕਮਾਣੇ ਕੀ ਹਨਾ, ਜਾਂ ਹੋਰ ਕਈ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਹੰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਪਰ ਜੋ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਐਸੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਰਨੋਂ ਮਨੋਂ ਵਿਸਾਰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਆਪਾਂ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਹੀ ਆਪਣੇ ਦਲਾਈ ਲਾਮਾ ਨੇ ਵੀ ਉਹੀ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਦੀ ਜੋ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦਰਜ ਹੈਗੀ ਆ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਗਲੋਕੋਮਾ ਬਾਰੇ ਨਾ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਨੇ ਦ- ਦੱਸਿਆ ਆ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਆ ਆਪਦੀ ਨਜ਼ਰ, ਉਹਦੀ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਵਿਜ਼ੂਅਲ ਵਿਜ਼ੂਅਲ ਅਕਿਊਟੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਵਿਜ਼ਨ ਲੈਣੀ ਆ ਚਸ਼ਮੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਚਸ਼ਮੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਵੀ ਉਹ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਦੂਜਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਅੱਖ ਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ, ਅੱਖ ਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਨੋਟ ਕਰਨਾ ਆ ਘਰੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ। ਦੂਜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਤੀਜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੜੀ ਅੱਖ ਦਾ ਅ, ਜਿਹੜਾ ਅੱਖ ਦਾ ਨਰਵ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਉਹਦੀ ਸਮਝੋ ਉਹਦੀ ਪਾਈਪਲਾਈਨ ਆ, ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਦੀ ਫੋਟੋ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਆਪਟਿਕ ਡਿਸਕ ਫੋਟੋ ਜਾਂ OCT scan ਹੋ ਗਿਆ ਅ, ਉਹਦਾ।
फोटो।
ਤੇ ਚੌਥੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਗਈ ਨਾ ਹੁਣ, ਉਹ ਹੈਗਾ ਵਿਜ਼ੂਅਲ ਫੀਲਡ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਜ਼ੂਅਲ ਫੀਲਡ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਆ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਡਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਦਾ ਮੂੰਹ ਰੱਖਦੇ ਆ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਟਨ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਾਣੇ ਦਿਸਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਦੀ ਦਿਸਣੀ ਆ ਉਹ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹਨਾ। ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੀ ਬੈਠੇ ਘਰੇ ਆਪਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੋ ਕਿ ਦਾਦਾ ਜੀ ਦੀ, ਨਾਨਾ ਜੀ ਦੀ, ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਦੀ ਅਸੀਂ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਅਪਾਇੰਟਮੈਂਟ ਕਰਾਈ ਆ, 2 ਸਾਲ 3 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆ, ਪਹਿਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ ਆਪਟੀਸ਼ੀਅਨ ਦੇ, ਆਪਟੀਸ਼ੀਅਨ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਚੈੱਕ ਕਰਾਓ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਕਰੋ ਕਿ ਇਹਦੇ ਗਲੋਕੋਮਾ ਦਾ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਫੋਟੋ ਲਓ। ਫੋਟੋ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆਪਟੀਸ਼ੀਅਨ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰਿੰਟ ਆਊਟ ਕਰਕੇ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੋਟੋ ਲੈਣ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ ਉਹ ਰੈਕੋਰਡ ਆ ਜਾਂਦਾ ਆ। ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਟੀਸ਼ੀਅਨ ਭੇਜੂਗਾ, ਹੁਣ ਡਾਕਟਰ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ, ਆਪਟੀਸ਼ੀਅਨ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਗਲੋਕੋਮਾ ਹੈ, फिर वो क्या करते हैं यूके में, वो क्या करते हैं पहले?
तो ऑप्टिशियन को जब लगता है कि आपका प्रेशर बढ़ा हुआ है या अगर आपका आपका प्रेशर नॉर्मल भी है लेकिन पीछे की आंख जब वो देखता है तो उसमें ऐसा लगता है कि उसका गड्ढा बढ़ गया है, तो वो कहता है कि भाई आप अब डॉक्टर के पास भेजूंगा मैं। तो डॉक्टर के पास आप यहाँ पर यूके में काफ़ी सारे रेफरल रिफाइनमेंट हैं, कुछ ऑप्टिशियनों ने डिग्री ले ली है कि वो उस चीज़ को डायग्नोज कर सकते हैं और ट्रीटमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन इंडिया और पाकिस्तान वाली जगहों पर ऑप्टिशियन कहेगा आपका प्रेशर बढ़ा हुआ है, आप आँख के अच्छे डॉक्टर को दिखाओ। और इंडिया के अंदर ग्लॉकोमा ऑलमोस्ट हर आंखों का सर्जन करता है। इंडिया के अंदर आंखों का सर्जन यूजली लोग समझते हैं कि जो कैटरेक्ट करता है, सफ़ेद मोतिया करता है और जो चश्मे उतारने का ऑपरेशन करता है, लेकिन आंखों का ये वाला चेक ऑलमोस्ट हर ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट कर सकता है। इसका ऑपरेशन नहीं कर पाएगा लेकिन इसका चेक करके आपको बता देगा ग्लॉकोमा है कि नहीं है। यहाँ पर तो आपका ऑप्टिशियन बहुत ही क्लियर पाथ है, आप किस एरिया में हो, या तो अपना ऑप्टिशियन अपने आप देखेगा या आजकल कम्युनिटी स्कीम शुरू हो गई या हॉस्पिटल भेजेगा। तो यहाँ के यहाँ के लोगों को उतनी तकलीफ़ नहीं है। यहाँ के लोगों को तकलीफ़ है कि यहाँ से लाइन तोड़ के पहले नहीं देख सकते, जितना भी टाइम लगेगा यहाँ पे वेटिंग टाइम कई बार बहुत ज़्यादा हो जाता है।
हाँ हाँ हाँ।
यहाँ की प्रॉब्लम ये है। इंडिया और पाकिस्तान के अंदर चूँकि आप खुद पे कर रहे हो, आप आप आज दिखाया, आप शाम को जाके दूसरे डॉक्टर को दिखा लो या कल दिखा लो।
ਸੋ ਦੋ ਚੀਜ਼ੋਂ ਕੀ ਸਿਸਟਮ ਕੀ ਡਾਕਟਰ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਿਸਟਮ ਹੈਗੀ ਆ, ਇੱਕ ਐਨਐਚਐਸ ਦੀ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਹੈਲਥ ਹੈ। ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹਸਪੀਟਲਸ ਹੈਗੇ ਆ, ਹਨਾ, ਪਰ ਉੱਥੇ ਇਹ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਦੇਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਲਿਸਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਮਾਹਿਰ ਹੋਤੇ हैं। पर मेन चीज़ ये ये है कि ग्लोकोमा स्पेशलिस्ट को दिखाना है। जब आपको ग्लोकोमा का डायग्नोसिस ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੀ ਫਾਲੋ ਅਪ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ ਉਹਦੇ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਉਹਦੇ ਕੋਲੇ ਗਲੋਕੋਮਾ ਦੀ ਫੈਲੋਸ਼ਿਪ ਹੈ ਜਾਂ ਗਲੋਕੋਮਾ की ट्रेनिंग है जिसके साथ वो आपकी पूरी तरह से ट्रीटमेंट कर सकता है। क्योंकि शर्मा जी, अब हम नेक्स्ट प्रोग्राम में थोड़ा सा उसका करेंगे कि तीन चीज़ें हैं ना, एक तो ड्रॉप्स भी है, एक लेज़र है और एक सर्जरी। सो हमारे जो दर्शक हैं वो कहेंगे कि ये ड्रॉप्स है, मेन ट्रीटमेंट को ग्लोकोमा की यही रह चुकी है ना कि वो ड्रॉप्स डालने हैं, और वो कोई भी है जो बैठा है वो कहेगा जिंदगी पर मुझे हर एक दिन ये ड्रॉप्स पाने हैं। ये सबसे मेन ट्रीटमेंट है। इसके बारे आपको कुछ कहना है कि जो ड्रॉप्स की है, जो पेशेंट्स को क्या एडवाइस है आपकी?
देखिए, ये हर जगह डिफरेंट जगहों पर डिफरेंट रूल लागू होगा।
बेसिक चीज़ ये है कि आपकी आंख का प्रेशर बढ़ा हुआ है, जैसे मैंने कहा ना कार का टायर का प्रेशर, आपकी आंख का प्रेशर ठीक करना है, या तो हम उसको ड्रॉप से ठीक करें या हम लेज़र से ठीक करें। इंग्लैंड के अंदर तो ऐसा रूल आ गया है कि एक नए लेज़र चली है, सेलेक्टिव लेज़र ट्रेबिकुलोप्लास्टी, आप उसको कर दें तो आपका दो तीन साल तक दवाई नहीं डालनी पड़ेगी, लेकिन ड्रॉप्स फिर आके डालनी पड़ेंगी। ऐसा नहीं है कि इस, आ, जो लेज़र है वो पूरी तरीके से सक्सेसफुल है। सो लेज़र सिर्फ सेवेंटी फाइव परसेंट लोगों में सक्सेसफुल है। इंडिया वगैरह के अंदर आई ड्रॉप्स जो है बड़ी महंगी पड़ती हैं, तो ये तकलीफ़ है।
हाँ।
लेकिन अब हर चीज़ महंगी है।
हाँ
अब ये आपको अगर ये आ, देखें कि एक आँख की इंसान की कीमत, नज़र की कीमत कितनी है, उसको आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। लेकिन जो इंग्लैंड के अंदर एक आ, जो ट्रायल अभी हुआ है उसके अंदर उन्होंने लगाया है कि एक आँख का क्लियर विजन अगर मेरे को एक दिन का मिल जाए हफ्ते में, उसका मैं दो सौ बीस हज़ार पाउंड देने को तैयार हूँ।
वाह,
ठीक है, टू हंड्रेड ट्वेंटी थाउजेंड पाउंड करीबन करीबन पड़ेगा तीन, तीन, तीन करोड़ के करीब, तीन करोड़ रुपए देने को तैयार होंगे। बात यह है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के अंदर आपको आई ड्रॉप डालनी चाहिए, लेकिन अगर आपका ग्लोकोमा एडवांस हो गया है, बढ़ गया है, तब आपको अगर ऑपरेशन की बताते हैं तब आपको अच्छे ग्लोकोमा स्पेशलिस्ट से ही ऑपरेशन कराएं, क्योंकि कई सारे लोग ऐसे ही भी ऑपरेशन करने को तैयार हो जाते हैं।
हाँ।
वो ऑपरेशन पहली बार में सबसे अच्छा होता है, लेकिन ऑपरेशन ना कराना पड़े उससे बढ़िया क्या बात हो सकती है।
जी।
ऑपरे आपको ज़िंदगी में कभी ऐसी स्टेज ना आए कि आपको ऑपरेशन कराना पड़े, उसके लिए अगर आप रेगुलरली दवाई डालते रहें और दवाई सही तरीके से डालते रहें, तो ग्लोकोमा के ट्रीटमेंट के अंदर अगर आप मुझसे पूछें कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है, उसके अंदर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि एक तो आप रेगुलरली ट्रीटमेंट लें और करेक्टली हर बार, हर बार ठीक तरीके से, बार बार ठीक तरीके से।
हाँ। हाँ। एक्सलेंट।
अगर आप इसको नहीं करेंगे तो फिर आपको ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ेगी। ऑपरेशन के अंदर क्या होगा वो ऊपर वाला ही जानता।
ਐਂਡ ਦੂਸਰੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਦਿਸਣੀ ਚਲ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਉਹ ਦਿਸਣੀ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੇ। ਉਹਨੂੰ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਸਣੀ ਗਈ, ਤੁਹਾਡੀ ਦੇਖਣ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਗਈ, ਉਹਨੂੰ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਦੇ। ਸੋ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜੇ ਆਪਾਂ ਡ੍ਰੌਪਸ ਨਹੀਂ ਪਾਈਏ ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਆਪਟੀਸ਼ੀਅਨ ਜਾਂ ਆਈ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਕੋਲੇ ਨਹੀਂ ਜਾਈਏ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਬੈਠੇ ਰਹੀਏ ਕਿ ਕਹੀਏ ਕਿ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆ ਗਏ ਹਾਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲੇ, ਹੁਣ ਕਰੋ। ਪੰਜ ਮਿੰਟ ਰਹਿ ਗਏ ਆ ਸਾਡੇ, ਲੱਗਦਾ ਚਾਰ ਮਿੰਟ ਰਹਿ ਗਏ ਆ ਹੁਣ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ, ਕਿ कि थोड़ा सा हमें समराइज करना है। ये हमारा पहला शो था ग्लोकोमा का, तो इस समरी में जो आपके दर्शक हैं, जो देख रहे हैं, इनको क्या एडवाइस दें कि जो तीन चार चीज़ें जो ये करें और कभी भूले ना।
सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ किसी भी चीज़ के लिए, ख़ास तौर पे ग्लाकोमा के लिए भी, आपको इस चीज़ की जिम्मेदारी खुद उठानी है। ये नहीं कि मेरा बेटा उठाएगा या कोई और उठाएगा। आपको अपना ख्याल खुद रखना है। अगर कोई चीज़ गड़बड़ हो रही है, चाहे आँख की हो चाहे किसी और की हो, इस मामले में हम ग्लाकोमा की बात कर रहे हैं, आप अपना इलाज के लिए पहले अपना चेकअप कराएं। चेकअप कराने के बाद अगर चीज़ आती है तो आप उस अप्रोप्रिएट डॉक्टर के पास जाएं। फिर आपको जो ट्रीटमेंट दिया जाता है उसको आप बार बार ठीक तरीके से इस्तेमाल करें। उसके अंदर ये नहीं कि मुझे ये तकलीफ़ हो रही है, वो रही है, मैं भूल गया, आज मेरे को वहाँ जाना था। अगर आपने अपना ख्याल नहीं रखा तो कोई और आपका ख्याल क्या रखेगा। कितना ही बड़ा सर्जन हो, कुछ भी हो, लेकिन अगर आपकी आंख की नज़र चली गई तो फिर वो वापस नहीं ला पाएगा ग्लाकोमा के अंदर। इसीलिए क्या करना है, खुद को बुलंद करना है। आपको खुद की जिम्मेदारी लेनी है और अपना ख्याल खुद रखना है। इसके अलावा आप जो है अच्छा खाएं, एक्सरसाइज अच्छी करें और रिलैक्स होने होने के लिए मेडिटेशन करें। तो अगर आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं तो आपका ग्लाकोमा काफ़ी तक ठीक है।
मेडिटेशन में थोड़ा सा आता है, एक बहुत बड़ा आई सर्जन है इंडिया में तनुज दादा, उस जो आरपी सेंटर दिल्ली से है, उसने स्टडी भी की थी कि जब आप मेडिटेशन करते हैं, जब सिर्फ मेडिटेशन करने से भी आपका कई उसके साथ यू नो हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं, और उन हेल्थ बेनिफिट्स में बेनिफिट्स में just like every part of your body, जो आँख है वो भी बॉडी की पार्ट है, उसको भी हेल्प मिलती है। So meditation is becoming more and more recognised, but जैसे डॉक्टर शर्मा जी ने ਦੱਸਿਆ है, ड्रॉप्स डालने हैं, ऑप्टिशियन को जो आपके प्राइमरी हेल्थ के आई स्पेशलिस्ट को एक बारी साल में ज़रूर देखने जाना है।
दिखाना
और दूसरी चीज़ ये है, थोड़ी सी हम हिंदी में आज बात कर रहे हैं ज़्यादा, क्योंकि ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸੰਗਤ ਟੀਵੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਮਹਿਮਾਨ हम हमारे ਪੰਜਾਬੀ होते हैं, ਪੰਜਾਬੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇੰਗਲਿਸ਼। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਥੋੜੀ ਹਿੰਦੀ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸੋ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮਾਫ ਕਰਿਓ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ। ਪਰ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਸਾਡੀ ਇਹ ਆ ਕਿ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਵੱਡਾ ਰੋਗ ਲੱਗਾ, ਮਰਨਾ ਮਨੋਂ ਵਿਸਾਰਿਆ। ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਐਡੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਦੀ ਦਿਸਣੀ ਦੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਦੀ ਹੈਲਥ ਦੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਨਾ ਮੱਸਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਚੋਂ ਕੱਢ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਤਰਨ ਸ਼ਰਮਾ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਲੋਕੋਮਾ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਦੀ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦੱਸਿਆ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਾਓ ਜਾ ਕੇ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਚੈੱਕਅਪ ਹੋ ਗਏ, वो ड्रॉप्स डालने हैं एवरी डे, नहीं तो लेज़र या सर्जरी करानी है, अच्छे से स्पेशलिस्ट से करानी है। सो थैंक यू ਤੁਹਾਡਾ, यू नो तनु, आपका तरुण, आपने यू नो मिस्टर शर्मा ने अपने बिजी स्केड्यूल से ये क्लिनिक लगा के आए हो, हम इसको इनको आपके सामने ता लेके आए कि थोड़ी सी आपकी भी सेवा कर सके हम, है ना।
नहीं, thank you, thank you very much for inviting me.
ये
मेरा सौभाग्य है कि मैं आप लोगों को हेल्प कर, अगर किसी को भी फ़ायदा होता है, लेकिन अभी इसमें बहुत सारी और भी चीज़ें हैं जो कि हम बता सकते हैं, वो आगे के शो में हम डिस्कस।
आगे के शो में कराएंगे हम, है ना। ओके जी, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।